नमस्कार दोस्तों, कैसे आप लोग? आइए आज के इस क्लास में आपका स्वागत है। देखिए, हम लोग क्वेश्चन कर रहे थे प्रीवियस ईयर का, ये आपका चैप्टर नंबर दूसरा है। अगर आप पहला नंबर चैप्टर नहीं देखे तो देख लीजिए, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। और चैप्टर नंबर दूसरा का ये क्लास नंबर आपका तीसरा है। इससे पहले हम आपको दो क्लास डिस्कस कर लिए आपके साथ, जो कि हम 40 क्वेश्चन तक कर लिए थे, यानी कि उनचालीस तक कर लिए थे। आज इससे आगे करेंगे। ये आपका चैप्टर है टूल एंड ट्रेड। इसमें टोटल जो है आपका चौरानवे को previous year question पूछा गया है, जो कि आपका railway में भी पूछा गया है, alp technician में भी पूछा गया है। उसके बाद अदर जो स्टेट एग्जाम होता है, जहां एई जेई का पेपर होता है, और इस चैप्टर से संबंधित जो प्रश्न पूछा जाता है वो भी प्रश्न इसमें जो है आपका इंक्लूड है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं हम लोग आज क्वेश्चन नंबर चालीस। कह रहा आपका जो बेंच वाइस है, इसमें जो आपका स्पिंडल होता है, स्पिंडल के माध्यम से हम क्या करते हैं, इसको वाइस का जो मूवेबल जो है उसको हम आगे और पीछे करते हैं। किस लिए? जॉब को उसमें फिक्स करने के लिए, ताकि उस जॉब के ऊपर हम काम कर सकें। तो ये देखिए यहाँ पे ये आपका क्या है, यही है आपका स्पिंडल। और ये स्पिंडल जिसमें मूव करता है ये आपका गाइड नट होता है, या इसको आप बॉक्स नट भी बोल सकते हैं। तो ये लिख लीजिए आप, इसको क्या बोलते हैं, गाइड नट, या और क्या बोलते हैं इसको, तो बॉक्स नट इसको बोलते हैं। इसमें क्या होता है, आपका स्पिंडल आगे और पीछे जाता है। और आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि ये स्पिंडल के ऊपर जो आपका थ्रेड बना हुआ होता है ये कैसा होता है, तो ये आपका स्क्वायर थ्रेड होता है। कैसा थ्रेड होता है, स्क्वायर थ्रेड। यहाँ से दो तीन और क्वेश्चन आता है कि आपका इसका मैक्सिमम पार्ट जो होता है वाइस का कास्ट आयरन का आपका बना हुआ होता है। जैसे कि आपका ये बॉडी पार्ट है किसका, तो आपका कास्ट आयरन का बना होगा। जो यहाँ पे जॉब प्लेट जो देख रहे हैं, जिसमें हम क्या करते हैं, जॉब को फिक्स करते हैं, ये जॉब प्लेट है, ये किसका बना होता है, तो ये आपका हाई कार्बन स्टील का, या फिर आप टूल स्टील, टूल स्टील आप बोल सकते हैं। इस दोनों का ये बना हुआ रहता है, दोनों में से किसी एक का बना रहता है। तो आपके परीक्षा में जो ऑप्शन आएगा वो आपका सही हो जाएगा। ठीक है, इतना बात को आप यहाँ से ध्यान रख लीजिए। ठीक है, और ये स्पिंडल जो होता है किसका, तो ये आपका माइल्ड स्टील आने की एमएस का बना हुआ रहता है। ये भी प्रश्न आगे आया हुआ है। तो क्वेश्चन का आंसर आपका क्या हो जाएगा, तो स्क्वायर थ्रेड हो जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए, इसके बदले चूड़ी के बदले बैंगल यानी कि बैंगल आ गया। ठीक है, तो इसको थ्रेड कर लीजिए।
थ्रेड कर लीजिए, ठीक है। तो ये स्क्वायर थ्रेड इसमें कटा हुआ होता है जो आपका स्पिंडल होता है इसमें, ठीक है। आगे हम जैसे कि ये जो भी आपका ऑप्शन है यहाँ पे जैसे बटरस थ्रेड है तो एक ही डायरेक्शन में काम करता है, ये सब हम आगे देखेंगे, पूरा आपका क्वेश्चन है ये, ठीक है। एक में थ्रेड भी है तो ये सब आपका आगे है। आगे देखिए अगला जो आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका इकतालीस है, कह रहा है कि जैसे कि हाथ वाइस, जो हैंड वाइस होता है यूज होता है होल्ड करने के लिए यानी कि पकड़ने के लिए किस टाइप के चीज को, तो आपका जो बहुत छोटा होता है, वेरी स्मॉल ऑब्जेक्ट नहीं, स्मॉल ऑब्जेक्ट, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। जो आपका स्मॉल ऑब्जेक्ट होता है, जो छोटा चीज होता है, उसको पकड़ने के लिए हम किसका, हैंड वाइस का प्रयोग करते हैं। जैसे हैंड वाइस का मतलब क्या, हम उसको बेंच पे फिक्स नहीं कर रहे, छोटा सा हम उसको पकड़े हुए हैं, मतलब हाथ में रख करके उसमें जॉब को लगा करके फिर काम कर लेंगे उस पर। जैसे कि आप मान सकते हैं जैसे कि छोटा मोटा काम करने वाला जो होता है ना, जैसे मान लीजिए घड़ी बनाने वाला दुकानदार है, तो उसके पास जो वाइस होता है, जो अपना जिसमें वो टूल को फिट कर करके घड़ी को बनाता है, तो क्या है, छोटा सा वाइस है, तो उसे छोटा सा ऑब्जेक्ट को ही पकड़ रहे हैं ना, तो कौन सा आपका हो जाएगा, ये स्मॉल ऑब्जेक्ट को पकड़ने के लिए हम हैंड वाइस का प्रयोग जो है करते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, देखिए आपका अगला प्रश्न क्या है कि आपका pipe vice hold the pipe, जो आपका पाइप वाइस जो होता है, जो जॉब को होल्ड कर रहा करता है, तो देखिए अगर आपका दो गो भी ब्लॉक होता है, एक तो आपका नीचे से होता है और एक आपका ऊपर से होता है, तो इस दोनों के बीच में जब हम पाइप को पकड़ते हैं तो ये चार जगह पे टच होता है। कितना जगह पे? चार जगह पे। देखिए यहाँ पे जैसे कि मान लीजिए कि आपका ऊपर वाला जॉ ये हो गया, ठीक है, और नीचे वाला जॉ आपका ये हो गया, दोनों के बीच में जो आपका एंगल होता है कितना, 90 डिग्री का आपका एंगल होता है। पाई बाई इसमें कितना का एंगल होता है, 90 डिग्री का आपका ये एंगल होता है। और इसमें जब हम जॉब को पकड़ते हैं तो जैसे कि मान लीजिए कि अगर ये आपका जॉब है, ठीक है, इसको अगर आप पकड़ रहे हैं तो ये जो आपका टच करेगा कितने जगह पे, तो ये चार जगह पे, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ और एक यहाँ जो है राउंड जो भी जॉब है कितने जगह पे आपका टच करेगा, तो चार जगह पे। यही आपसे पूछा गया था कितना बिंदु पे आपका टच करेगा, तो चार बिंदु पे ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। कितना बिंदु पे, चार बिंदु पे आपका ये टच करेगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, यहाँ पे आपका चार बिंदु, ठीक है। ये आपका पाई वाई से देख लीजिए, ये अब जब हम स्पिंडल को नचाते हैं तो ये वर्टिकल जो है अप और डाउन होता है, ठीक है जी। और भी जो आपका वाइस था, हम जैसे उसको रोटेट करते थे, ठीक है, तो जो हमारा मूवेबल जो जो होता था वो पैरेलल में ऐसे आगे बढ़ता था और पीछे आता था, लेकिन इसमें क्या है, वर्टिकली खुलता है, ऊपर के डायरेक्शन में आपका खुलता है और फिर नीचे आता है, तो ये वर्टिकली ऑपरेट होता है आपका, ठीक है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कह रहा है कि जैसे कि ग्रेड का यानी कि ए ग्रेड का 50 mm लंबा भी ब्लॉक जो 5 से 40 mm व्यास के जो आपका कार्यखंड है उसको पकड़ सकता है, वह डैश कहलाता है। तो क्या कहलाता है? जब ये आपको यहाँ पे भी ब्लॉक की बात कर रहा है तो भी ब्लॉक में जनरली हम क्या करते हैं, जो राउंड टाइप के जॉब होता है उसको हम पकड़ते हैं। किस टाइप के जॉब को?
राउंड टाइप के जॉब को जो आपका सर्कुलर होता है, जिसका व्यास होता है, डायमीटर होता है, यानी कि रेडियस होता है, उस टाइप के जॉब को हम इसमें पकड़ते हैं, ठीक है। तो इसका जो है आपका मतलब उसको क्या कहते हैं, तो ऑप्शन देखिए आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि भी ब्लॉक 50 एम एम आपका डाया है और ये जो है आपका मतलब 50 एम एम क्या आपका लंबाई है उसका, ठीक है। और ये 5 से 40 जो दिया है ना, इसका अर्थ क्या है आपका कि 5 से लेकर के और 40 एम एम तक के डायामीटर का जो साइज होगा आपका जॉब होगा, उसको पकड़ के रखने में, होल्ड करने में सक्षम है, ठीक है। चलिए अगला देखिए, देखिए आपका अगला प्रश्न क्या है, कह रहा है कि a square thread screw of bench vice is cast. तब मतलब किसका बना होता है, जो बेंच वाइस में जो आपका जो थ्रेड होता है वो किसका होता है, तो आपका मतलब थ्रेड जो होता है वो स्क्वायर थ्रेड होता है स्पिंडल के ऊपर। तो स्पिंडल जो होता है पूरा किसका बना हुआ होता है, ये आपका प्रश्न है। तो किसका बना होता है, तो ये आपका माइल्ड स्टील का होता है। हम अभी आपको बताए भी है पीछे वाले क्वेश्चन में कि जो आपका वाइस होता है उसका जो स्पिंडल होता है वो किसका बना होता है, तो आपका माइल्ड स्टील का बना होता है। किसका बना होता है, माइल्ड स्टील का। ये जो है आपका किसका, तो आने की एम एस माइल्ड स्टील का आपका बना हुआ है, ठीक है। ये आपका कौन सा है, तो ये आपका स्लाइडिंग वाला है जो जो आगे पीछे जा सकता है। ये आपका स्टेशनरी आने की फिक्स वाला है, ठीक है। और ये आपका स्लाइड है जो आगे पीछे हो रहा है। ये आपका फिक्स बेस है जो बॉडी है, और ये आपका बेस है। ये बेस जो है बॉडी किसका बना होता है, तो आपका कास्ट आयरन का बना हुआ होता है, ठीक है। और ये जो आपका जबड़ा जो है, जॉ प्लेट जो है किसका बना होता है, तो ये आपका हाई कार्बन स्टील या फिर किसका, तो टूल स्टील का बना हुआ होता है। अगला देखिए, अगला आपका प्रश्न क्या है कि बेंच वाइस स्पिंडल किससे बना होता है, किससे बना हुआ होता है बेंच वाइस स्पिंडल, तो स्पिंडल जो होता है किससे, तो आपका माइल्ड स्टील से बना हुआ होता है। और ये प्रश्न हम इसीलिए सबको शामिल कर दिए हैं ना, ताकि आपको ये पता चल जाए कि प्रीवियस ईयर में आपका कैसा प्रश्न पूछता है, आपको ये नॉलेज हो जाए। तो देखिए ये हम एक बार ज़्यादा बता दिए, तो जब ये प्रश्न रिपीट होता है तो हम इसको थोड़ा सा जल्दी में इसे आगे बढ़ेंगे, ठीक है। इतना बात आप समझ रहे हैं। चलिए आगे देखिए, आगे आपका क्या कह रहा है, कह रहा है कि soft clamp is use for clamping metal sheet in bench vice. हम सॉफ्ट क्लैंप का यूज करते हैं जब बेंच वाइस में किसी भी चीज को क्लैंप करने के लिए, यानी कि पकड़ने के लिए, तो उसका उद्देश्य क्या होता है कि it gives high accuracy and purity. तब वो क्या होता है, जब हम सॉफ्ट क्लैंप का यूज करते हैं तो वो हाई एक्यूरेसी वाला वर्क जहाँ पे भी करना होता है, हमारे पास जो जॉब होता है या वर्क पीस होता है जिसमें हाई एक्यूरेसी चाहिए या हाई एक्यूरेसी वाला, तब हम सॉफ्ट क्लैंप का यूज करके उसको पकड़ते हैं, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए देखिए, तो ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला जो आपका प्रश्न है कह रहा है कि what types of thread are cut spindle of bench vice. तो जो बेंच वाइस का स्पिंडल होता है वो किस टाइप के थ्रेड उसमें कटा होता है, तो उसमें आपका स्क्वायर जो है आपका थ्रेड थ्रेड जो होता है आपका कटा होता है किसमें, वेंच बाइस में आपका कैसा थ्रेड कटा होता है, तो स्क्वायर थ्रेड कटा हुआ होता है। अगला प्रश्न, अगला कह रहा है कि why are teeth cut in jaw plate. जो आपका जॉ प्लेट जो होता है, जो ये आप देखिए ना कि जॉ प्लेट जो आपका था जिसमें आप क्या करते थे, जॉब को पकड़ते थे, इसके ऊपर आपका तीथ कटा हुआ होता है। तो ये तीथ कह रहा है कि ये क्यों कटा हुआ होता है, तो तीथ इसलिए कटा होता है ताकि जॉब को जो है आसानी से अच्छे से पकड़ सके, इसीलिए आपका कटा हुआ होता है। जैसे कि इसके सुंदरता को बढ़ाने के लिए तो नहीं, सुंदरता बढ़ाने के लिए नहीं, ठीक है। हार्डनेस को बढ़ाने के लिए नहीं, वहाँ पे हार्डनेस कैसे बढ़ाएंगे, हार्डनेस बढ़ाने के लिए नहीं, जॉब को पकड़ने के लिए, to get hold the job, job को पकड़ने के लिए क्या करते हैं हम, इसका प्रयोग, मतलब उसमें जो है जो तीथ कटा हुआ था, क्यों, जॉब को पकड़ने के लिए कटा हुआ होता है। अगला देखो, अगला कह रहा है कि बी ब्लॉक किस मटेरियल का बना होता है। तो बी ब्लॉक किसका बना होता है, जो आपका बी ब्लॉक जो देखिए हैं, ये वाला बी ब्लॉक जो आपका होता है, देखिए जो आपका बी ब्लॉक होता है किस मटेरियल का बना होता है, तो आपका बी ब्लॉक जो होता है ऐसे होता है, ठीक है। देखिए ये जो आपका भी ब्लॉक होता है किसका बना होता है, ये आपका कास्ट आयरन का बना हुआ होता है। ये सब क्वेश्चन आगे वाले चैप्टर में मार्किंग एंड मेजरिंग टूल जो है ना, उसमें सब क्वेश्चन भर भर के है, तो वहाँ खूब बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। तो ये देखिए आपका किसका कास्ट आयरन का बना होता है। जितना मैं यूट्यूब पे क्वेश्चन कराता हूँ ना, उस सबको अगर सही से कर लेते हैं तो आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा एग्जाम में, बहुत बेनिफिट मिलेगा इसे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। देखिए आपका अगला प्रश्न है कि यानी कि डबल लेवल बी ब्लॉक हैज कितना उसमें ग्रुप होता है। तो जो डबल लेवल का जो भी भी ब्लॉक होता है उसमें डबल ग्रुप होता है। कितना ग्रुप होता है, तो आपका दो गो ग्रुप होता है। वो कैसे कैसे होता है, तो देखिए जैसे कि मान लीजिए कि ये आपका भी ब्लॉक हो गया, ठीक है, और ये मान लीजिए कि आपका ग्रुप एक तो आपका यहाँ ग्रुप हो गया, ठीक है, और दूसरा आपका यहाँ ग्रुप हो गया। उसी तरह से हम इस साइड भी बना लेते हैं, देखिए देखिए तो इस टाइप टाइप से एगो ग्रुप आपका यहाँ पे देख रहे हैं, एगो ग्रुप तो आपका ये हो गया, ठीक है, और दूसरा ग्रुप आपका ये हो गया। इस ग्रुप में क्या करते हैं ना, इस टाइप से इस टाइप से क्लैम्प को ले आकर के इस टाइप से फंसा देते हैं, इस टाइप से क्लैम्प को ले आकर के फंसा देते हैं, और इसमें फिर हमारे पास यहाँ पे स्पिंडल के माध्यम से इस यहाँ पे आ, मतलब जो है आपका स्पिंडल के माध्यम से क्या करते हैं, फिर इसको हम टाइट करते हैं, और इसमें जो भी जॉब रखे रहते हैं उस जॉब को क्या करते हैं, इसको रोटेट करके यहाँ नर्ल किया हुआ रहता है, ठीक है, इसको हाथ से रोटेट कर लेते हैं, इसमें आपका थ्रेडिंग बना हुआ रहता है, ये नीचे आता है, और जो भी इसमें जॉब होता है, जो आपका पाइप या कोई भी राउंड जॉब होता है, उसको हम क्या करते हैं, पकड़ लेते हैं, फिर इसके ऊपर जो भी ऑपरेशन करना होता है हमें, वो ऑपरेशन हम कर लेते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। तो कितना इसमें होता है, तो आपका दो गो इसमें ग्रुप होता है, ठीक है। कितना ग्रुप होता है, डबल में आपका कितना ग्रुप होगा, तो दो गो ग्रुप होगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न है जो भी ब्लॉक जोड़ने में होता है उन्हें लिखा जाता है। देखिए जो भी ब्लॉक आपका जोड़े में होता है, ठीक है, जो जोड़ा में होता है, दो गो एक के साथ होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, मैच पेयर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मैच पेयर, मैच पेयर होता है। क्या होता है आपका, मैच पेयर। जो जोड़ा में रहता है उसको क्या बोलते हैं, मैच पेयर भी ब्लॉक बोलते हैं, ठीक है। अगला देखिए, अगला प्रश्न है आपका कि पाइप वाइज के जॉ जो आपका भी ग्रुप का कोण कितना होता है। भी ग्रुप का कितना बार बता चुके हैं, मतलब जो हम क्लास कराए हैं कि भाई पाइप वाइज जो होता है उसका जो ग्रूव होता है, आ, मतलब ये भी ग्रुप जो होता है इसका एंगल जो होता है कितना होता है, तो आपका 90 डिग्री। देखिए एगो तो आपका ऊपर वाला होता है, एगो नीचे वाला होता है, ये ऊपर वाला होता है, ये ऊपर नीचे जाता है, नीचे वाला आपका स्टेबल होता है, और ये आपका एंगल जो होता है कितना होता है, तो आपका 90 डिग्री का आपका एंगल होता है पाइप वाइज, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा कि कितना 90 डिग्री का आपका एंगल होता है। अगला अगला कह रहा है कि grade A भी ब्लॉक हार्ड ग्रेड स्टील के बने होते हैं तथा डैश लंबाई में मिलते हैं। तो ये जो आपका ग्रेड ए का जो भी ब्लॉक होता है ये किस लंबाई में मिलता है, तो आप इसको याद रख लीजिएगा। ये जनरली जो है कितना 100 एम एम यानी कि 100 एम एम के लंबाई में आपका ये मिलता है। किस लंबाई में, 100 एम एम के लंबाई में मिलता है, ठीक है। अगला देखिए, अगला आपका प्रश्न है कि जैसे कि आपका cylindrical jaw is supported by, जब भी कोई गोल जॉब होगा, साइलेंड्रिकल होगा, तो किसके द्वारा उसको सपोर्ट मिलेगा। कितना बार बता चुके हैं कि भाई कोई भी जॉब होगा जिसमें आपका डायामीटर होगा, रेडियस होगा, साइलेंड्रिकल होगा, गोल होगा, उस सबको पकड़ने के लिए हम किसका, तो भी ब्लॉक का यूज करेंगे। ऑप्शन आप सी के साथ थे, दो सेकंड में चले जाइएगा, कोई भी देर आपको नहीं लगेगा, जितना बार मैं बता चुका हूँ, ठीक है। चलिए आगे देखिए, आगे आपका क्वेश्चन क्या है कि किस वाइस में जो है आपका स्पिंडल का प्रयोग नहीं होता। स्पिंडल का प्रयोग हम किस लिए करते थे कि जो हमारा मूवेबल जो होता था जॉ, उसको आगे और पीछे करने के लिए हम स्पिंडल का प्रयोग करते थे। और इसमें से कौन सा आपका वाइस है जिसमें स्पिंडल का प्रयोग नहीं करते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा, तो बेंच वाइस होगा क्या, नहीं, इसमें स्पिंडल का प्रयोग होता है जॉब को आग, आ, मतलब जॉ को आगे पीछे करने के लिए। लेकिन पिन वाइस जो है आपका, इसमें जो क्या होता है आपका कि आ, मतलब स्पिंडल का प्रयोग नहीं होता। ये देखिए आपका पिन वाइस है, डायरेक्ट ये आपका जॉ है, इसमें आप डायरेक्ट उसको टूल को लगा करके आप ऑपरेट कर सकते हैं, ठीक है। ये आपका क्या है, तो चक है, ये आपका हैंडल है, ठीक है। ये आपका पिन वाइस है, पिन वाइस में आपका कोई भी स्पिंडल का जरूरत आपका नहीं होता है। क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, पिन वाइस हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि घड़ी साज एवं छोटे पार्ट पुर्जा पर जो लोग काम करते, छोटे पार्ट पुर्जा को पकड़ने के लिए कौन सा वाइस काम आता है।
जैसे घड़ी साज होता है ना, तो मतलब छोटा उसको काम करना है, घड़ी साज वाले को इतना बड़ा मशीन थोड़ी नहीं चाहिए, इतना छोटा सा तो उसका जो देखिएगा जहाँ बनाते रहता है ना, इतना छोटा सा उसको जगह ही रहता है जहाँ पे वो देखते रहता है, ऐसे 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 काम करते रहता है। तो उसको कैसा वाइस का जरूरत होगा, तो पिन वाइस का उसको जरूरत होगा। जो घड़ी साज है उनको किस टाइप का वाइस चाहिए, तो पिन वाइस उनको चाहिए, पिन वाइस से वो काम करेंगे, ठीक है। हैंड वाइस तो छोटे ऑब्जेक्ट को पकड़ने के लिए जरूरत होता है, लेकिन उतना छोटे नहीं, जो घड़ी के पार्ट पुर्जा जो काम करते हैं उसको पिन वाइस चाहिए, ठीक है। पाइप वाइस हम पाइप को पकड़ने के लिए या राउंड जॉब को पकड़ने के लिए। बेंच वाइस जो है जनरली ये बड़ा सा ऑब्जेक्ट को पकड़ने के लिए या फाइलिंग करने के लिए, मिलिंग ड्रिलिंग कुछ भी करने के लिए हम बेंच वाइस पे जनरली रेक्टेंगल स्क्वायर टाइप के जॉब को पकड़ते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखिए, आगे जो आपका प्रश्न है कि यानी कि डैश मैलेट के दोनों जो है आपका फलकों पर जो है आने की दोनों फलके पर थोड़ा सा उत्तल, मतलब जैसे कि थोड़ा सा जैसे कि जो हथौड़ा है ना, जो मैलेट है, जो लकड़ी का जो हैमर है, उसके दोनों फलक जो है ना, तो मतलब थोड़ा सा कन्वेक्सिटी है उसमें, मतलब जैसे कि कैसे जैसे कि ऐसे मान लीजिए कि उत्तल लेंस कैसे होता है, कन्वेक्स लेंस, उसी तरह से उतना ज़्यादा तो नहीं, थोड़ा सा कन्वेक्सिटी बना हुआ है जिधर से ठोकते हैं उधर से। तो कौन सा हथौड़ा पे, तो जैसे कि आपका साधारण जो आपका मैलेट होता है, ऑर्डिनरी जो आपका मैलेट होता है, इसी में आपका होता है थोड़ा सा क्या होता है, कॉन्वेक्सिटी होता है। मतलब जैसे कि एक तो आप देखिए कॉन्वेक्सिटी कैसे होता है मैं बताता हूँ। एक तो आपका ये डायरेक्ट हो गया, देखिए ये आपका एगो रेक्टेंगल हो गया, ठीक है, और इसमें अगर हम मान लीजिए अगर हम हैंडल लगा दिए तो एगो हमारा ये डायरेक्ट स्क्वायर वाला हथौड़ा हो गया। लेकिन दूसरा देखिए कॉन्वेक्सिटी कैसे रहेगा, जैसे कि मान लीजिए ये आपका हो गया, ठीक है, और ऊपर से थोड़ा सा इसको ऐसे मिला दीजिए और नीचे से भी थोड़ा सा ऐसे मिला दीजिए। अब इसमें आप क्या कीजिए कि अब इसमें आप हैमर का एगो हैंडल लगा दिए, ठीक है, ये हैंडल लगा दिया। अब देख रहे हैं ना कि इसके ऊपर थोड़ा सा कन्वेक्सिटी आएगा, इसके ऊपर भी थोड़ा सा कन्वेक्सिटी आएगा। तो किसमें होता है, जो आपका ऑर्डिनरी मैलेट होता है, जो साधारण हैमर जो आपका मैलेट होता है, उसी में आपका ऐसे थोड़ा सा कन्वेक्सिटी टाइप का आपको मिलेगा देखने के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, ये नहीं है, ये नहीं, ये तो हम आपको डायरेक्ट बना करके बताएं कि ऐसे डायरेक्ट फ्लैट हो गया और इसमें थोड़ा सा अगर हम ऐसे दे देते हैं तो ये आपका कन्वेक्सिटी आ जाता है। अगला देखिए, अगला क्या कह रहा है, कह रहा है कि what is the central part of the head of the hammer is called. देखिए यहाँ कह रहा है कि हथौड़े के हेड के मध्य भाग को क्या कहा जाता है। जो हथौड़ा का हेड है इसके मध्य भाग, ये पूरा का पूरा आपका हेड हो गया, इसके मध्य भाग कौन सा है, तो आप बोलिए कि सर मध्य भाग ये वाला भाग है, इसको क्या बोलते हैं, तो इसको हम चिक बोलते हैं। ये जो भाग होता है आपका हैमर का, इसको क्या बोलते हैं, चिक। क्या बोलते हैं, चिक बोलते हैं, ठीक है। ये आपका क्या है, तो चिक है। ये ऊपर वाला पार्ट जो ऐसे है आपको, इसको क्या बोलते हैं, तो इसको हम नेक बोलते हैं, नेक बोलते हैं, ठीक है। ये आपका जो है यहाँ पे दिख रहे हैं, ये आपका आई है, और ये पीछे में जहाँ पे पचरी जो डालते नहीं बोलते ढिल्ला हो गया है थोड़ा, इसमें पचरी डाल दीजिए, तो पचरी जो डालते हैं उसको क्या बोलते हैं, वेज बोलते हैं, ठीक है। ये आपका फिर से यहाँ पे नेक है, ठीक है। और ये जो आपका क्या फेस है, ये आपका स्ट्राइकिंग फेस है, ठीक है। ये कौन सा है आपका स्ट्राइकिंग, जिसे आप रिबीटिंग करते हैं या कोई भी चीज़ को पीटते हैं, थूरते हैं, वो सब आपका क्या है, ये आपका फेस। ये आपका क्या है, तो पिन है। ये क्या आपका पिन है, ठीक है, पिन है। तो यही आपका, ठीक है, यहाँ पे आपका ये हेड हो गया, इसमें आपका मेनली जो ये आपका हैंडल हो गया, ठीक है, क्या आपका हो गया हैंडल, ये आपका हैंडल हो गया, ये आपका चीक बोलते हैं इसको, ये आपका पिन हो गया, ये नीचे वाला आपका स्ट्राइकिंग फेस हो गया, ये आपका नेक हो गया, क्या हो गया, ये आपका नेक हो गया, ठीक है, ये आपका वेज हो गया, ठीक है। तो इसका क्या पूछा है, जो आपका मध्य भाग होता है, तो मध्य भाग क्या होता है, ऑप्शन आपका डी के साथ जा सकते हैं, ठीक है, इसका चिक जो होता है ये आपका मध्य भाग होता है। अगला देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है, कह रहा है कि हथौड़े जो है किस सामग्री से आपका बना होता है। तो देखिए जब भी हैमर बनता है ना तो ये फॉर्जिंग से बनता है, कैसे, फॉर्ज करके बनता है, तो ठीक है, ये ड्रॉप फॉर्जिंग कार्बन स्टील का आपका बना होता है। किसका बना होता है, जो हथौड़ा होता है, मटेरियल is यानी कि what material is use hammer made, hammer बनाने के लिए किस मटेरियल का प्रयोग करते हैं, तो आप ड्रॉप फॉर्ज कार्बन स्टील का प्रयोग आप करते हैं। ये देख रहे हैं यहाँ पे ये प्रोसेस आपका चल रहा है। तो क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाए। अगला देखिए, अगला प्रश्न है कि जैसे कि आपका थ्रेड रिंग गेज का प्रयोग किसकी जांच के लिए करते हैं, तो किस चीज के जांच के लिए करते हैं, तो जब भी आपका रिंग गेज की बात करेगा ना, तो रिंग गेज जब ये होगा तो हम एक्सटर्नल चीज को, बाहरी चीजों को माप करने के लिए हम रिंग गेज का प्रयोग जो है करते हैं। किस चीज को, बाहरी चीजों को माप करने के लिए रिंग गेज का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ये आपका रिंग गेज है, तो हम क्या माप करने के लिए, एक्सटर्नल थ्रेड यानी कि बाहरी थ्रेड को माप करने के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं रिंग गेज का। अगला देखिए, अगला आपका क्वेश्चन है, जैसे कि कह रहा है कि प्रिंटेड सर्किट बोर्ड पर जो आपका छिद्र करने से पूर्व चिन्हित करने के लिए औजार का प्रयोग करते, तो कहीं पे भी अगर आपको होल करना है तो होल करने से पहले जो औजार का प्रयोग कीजिएगा तो कौन सा औजार है, तो वहां पे जो निशान लगाते किससे, तो पंच से निशान लगाते, किससे, पंच से, ठीक है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, पंच से। लेकिन पंच जो होता है आपका दो होता है, एक तो आपका सेंटर पंच होता है, सेंटर पंच पंच होता है, और दूसरा आपका डॉट पंच होता है, डॉट पंच होता है। अंतर इसमें यह है कि दोनों का तो हम मार्किंग के लिए ही करते हैं, लेकिन अगर स्पेशल आपसे पूछ दे कि सेंटर पंच का एंगल कितना होता है तो 90 डिग्री, और ये परीक्षा में पूछा गया है, और डॉट पंच का एंगल कितना होता है तो 60 डिग्री। तो दोनों को आपको क्या करना है कि याद रखना है। अगर सीधे पूछेगा मार्किंग करने के लिए, होल करने से पहले अगर मार्किंग करना है तो हम पंच का प्रयोग करेंगे, लेकिन अगर उसमें सेंटर या डॉट लगा देगा तब हम यहाँ पे याद रखेंगे कि सेंटर के लिए 90 और डॉट पंच होगा तो हम 60 डिग्री का प्रयोग करेंगे, ठीक है। इतना बात आप समझ गए। तो क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी के साथ आप जा सकते। अगला देखिए, अगला आपका क्वेश्चन है, कह रहा है कि, कि निम्न में से रेती का कौन सा आपका ग्रेड नहीं है। ग्रेड, इस बात को ध्यान रखिएगा, सब यहाँ रेती है लेकिन ग्रेड पूछ रहा है कौन नहीं है। तो देखिए ग्रेड जो होता है, ग्रेड के अनुसार कौन नहीं है, तो ग्रेड आपका रफ होता है बिल्कुल, बास्टेड होता है, ठीक है, डेड स्मूथ होता है, और एक और होता है आपका क्या होता है, स्मूथ भी होता है।
स्मूथ भी होता है, ठीक है। आप एक नंबर पे ये ले लीजिए, दो नंबर पे ये ले लीजिए, तीन नंबर पे आप स्मूथ ले लीजिए, चौथे नंबर पर आपका डेड स्मूथ ले लीजिए। ये आपका ऑप्शन डी जो है ये आपका ग्रेड के अकॉर्डिंग नहीं होता है, ये कट के अकॉर्डिंग होता है, क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा है, डबल कट। तो कट के अकॉर्डिंग क्या क्या होता है, तो अगर हम बोले आपसे कि कट के अकॉर्डिंग क्या क्या होता है, कटिंग के अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग की अगर हम बात करेंगे तो कौन कौन होता है आपका, तो एक में सिंगल कट, सिंगल कट बोल सकते हैं, दूसरा में आप डबल कट, डबल कट, तीसरा में आप बोल सकते हैं wraps cut, wraps cut file होता है, ठीक है। तो ये सब आपका इसमें आप फाइल लगा लीजिए अगर, ठीक है, फाइल, फाइल लगा लीजिए। तो ये single cut, double cut, wraps cut, ये सब कटिंग के अकॉर्डिंग होता है, ग्रेड के अकॉर्डिंग नहीं। ग्रेड के अकॉर्डिंग आपका रफ होता है, ठीक है, बास्टर्ड होता है, ठीक है, स्मूथ होता है, और ये आपका डेड स्मूथ। डेड स्मूथ का यूज हम तब करते हैं जब बहुत हाई लेवल पे फिनिशिंग करना हो, तब हम डेड स्मूथ का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। आकार के अकॉर्डिंग भी होता है, जैसे कि आपका फ्लैट होता है, ट्रेंगुलर होता है, तो आकार के अकॉर्डिंग भी आपका होता है। और ये जो है आपका कटिंग के अकॉर्डिंग, जैसे आपका single cut, double cut, wraps cut हो जाएगा। अगला प्रश्न, अगला है कह रहा है कि इसमें से आपको चिन्हित करना है, बताना है कि आने की चिन्ह करने वाला कौन सा औजार इसमें से नहीं है। Which of the following is not marking tool, कौन सा इसमें से मार्किंग टूल आपका नहीं है, ये बताना है। तो ये स्निप जो है क्या, ये देख रहे हैं, ये कैंची जो है ये मार्किंग करने वाला है क्या, स्निप जो है हम इसे टीन ऊन काटते हैं, तो आपको पहले ही पता चल गया यहाँ पे। जब ये अगर थ्योरी क्लास देखे भी हुए, खाली क्लास में भी खाली मेरा बैठे हुएगा, तो इस जितना भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर है, कोनो क्वेश्चन नहीं तीन सेकंड से ज्यादा का है, दो सेकंड तीन सेकंड में आप उड़ा दीजिएगा अगर मेरा थ्योरी क्लास आप देखे हुएगा तो, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, स्निप हो जाएगा। देखिए स्क्राइबर जो है आपका, देखिए ये आपका स्क्राइबर है, ठीक है। ये आपका जो यहाँ पे देखिए ग्रिप बना हुआ है, इसको हम हाथ से पकड़ते हैं। ये आपका स्ट्रेट वाला एज है, कौन है, स्ट्रेट, स्ट्रेट एज है, ठीक है। इससे हम क्या करते हैं, हम लाइन लगाते हैं, यानी कि मार्किंग करते हैं। इसका जो एंगल होता है, यहाँ पे जो चेम्फर किया होता है कितना होता है, तो 12 से 15 डिग्री के इसका एंगल होता है, ये याद रखिएगा। और दूसरा आपका बेंट साइड है, इधर देख रहे हैं क्या आपका मुड़ा हुआ है, ठीक है। ये बेंट जो रहता है कितना डिग्री पे, तो आपका 90 डिग्री पे ये बेंट रहता है। बेंट साइड का यूज कहाँ करते हैं, जैसे कि देखिए ये आपका जो स्ट्रेट वाला इसका यूज तो कहीं पे हम क्या कर देते हैं, कहीं पे भी हम मार्किंग कर देंगे। जैसे कि मान लीजिए हमको पैरेलल लाइन खींच, पैरेलल में मार्किंग करना है, तो हमें स्टील रूल डाल दिया, ट्राई इसका कुछ भी डाल दिया और खींच दिया ऐसे, तो पैरेलल में हो गया। लेकिन अगर हमको होलो में कोई पाइप के अंदर लाइन खींचना है, ठीक है, मार्किंग करना है, तब हम बेंट वाला का प्रयोग कर लेंगे। जैसे बेंट वाला ऐसे ऐसे घुमा हुआ है, तो हम इसे लगा दिए, ऊपर की तरफ खींचेंगे, उसमें आपका मार्किंग हो जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, बी के साथ जा सकते हैं। स्क्राइबर से कर सकते हैं मार्किंग, पंच से भी कर सकते हैं और डिवाइस से भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला देखिए प्रश्न।
अगला कह रहा है कि निम्न में से किस आकार में आपका लंग्स नहीं होता है? तो देखिए लंग्स क्या, आप केबल देखे हैं, देखिएगा पोल के आसपास जो केबल वाला वायर होता है ना, मोटा मोटा कड़ियकवा वाला, उसके देखिए कि लास्ट एंड पे एगो लगा रहता है, ऐसे पहले गोल रहता है और फिर वो ऐसे चपटा कर देगा और बीच में एगो होल बना देगा, ठीक है। तो वही आपका लंग्स, तो वो रेक्टेंगल में आपका पाया जाता है, स्पेड यानी कि स्पेड में भी पाया जाता है, रिंग में भी पाया जाता है, लेकिन साइलेंड्रिकल में आपका ये लंग्स जो है नहीं पाया जाता है। लंग्स जो है नहीं पाया जाता किस आकार में आपका, तो साइलेंड्रिकल आकार में नहीं पाया जाता। ऐसे देखिएगा जो आपका केबल का जो तार होगा ना, वैसे तो पहले तो गोल होगा, ठीक है, उसके बाद देखिएगा यहाँ पे एगो स्टील का मतलब जैसे कि ये मेटल का लगा हुआ होगा और यहाँ पे एगो ऐसे होगा, ठीक है। ये आपका देखिएगा ना कि ऐसे चौड़ा रहेगा, ऐसे चौड़ा, फिर आगे जाकर के इसमें आपका कटा हुआ गोल रहेगा ऐसा, ठीक है। इसी को हम क्या करते हैं, बोल्ट में फंसाते हैं, ठीक है। तो ये आपका कैसा कैसा होता है, तो रिंग में हो सकता है, रेक्टेंगल में हो सकता है, स्पेड में हो सकता है, लेकिन सिलेंड्रिकल ये आपका नहीं होता। अगला देखिए, अगला आपका पैंसठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ट्राई स्क्वायर का प्रयोग जॉब को चेक करने के लिए, हम क्या चेक करने के लिए, तो ट्राई स्क्वायर का प्रयोग करते हैं 90 डिग्री एंगल को चेक करने के लिए, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, ठीक है। ये आपका ट्राई स्क्वायर है, ये आपका ये स्टॉक होता है जिसे हम पकड़ते हैं, हाथ जिसे पकड़ते हैं हाथ से, जिसको इसको क्या बोलते हैं, स्टॉक हो गया, ठीक है। और ये आपका ब्लेड होता है, ठीक है। तो पैंसठ तक हम लोग क्वेश्चन कर लिए, इसमें आपका कितना चौरानवे पंचानवे इसमें क्वेश्चन है। एक क्लास और रख लेंगे, ठीक है, और आपका पूरा क्वेश्चन हो जाएगा। देख रहे हैं सब क्वेश्चन आपका लेटेस्ट है, 2019 के किसी न किसी एग्जाम में पूछा गया है। जरूरी नहीं है कि railway में नहीं आएगा, हो सकता है कि सीधे सीधे railway में आपको ये क्वेश्चन बरस जाए, देखने के लिए मिल जाए, ठीक है। तो आप भी प्रिपेयर रहिए, जिस दिन परीक्षा होगा ना उस दिन आपको एगो सीट चाहिए ही चाहिए, ठीक है। इस बात को मत सोचिए कि वैकेंसी कब आएगा, आएगा ही आएगा, जिस दिन आएगा उस दिन आपको सिलेक्शन पक्का हो जाए, इस बात के लिए मेहनत कीजिए। खाली ये डेली मत सोचिए कि कहिया आएगा, जिस दिन आएगा ना उस दिन आपका हो जाना चाहिए, इतना ज़्यादा मेहनत करिए, ठीक है। तो आज के लिए क्लास इतना ही रखते हैं, एक और छोटा सा क्लास लेंगे और आपका जो है टूल एंड ट्रेड का पूरा का पूरा previous year question हो जाएगा, जो railway में पूछा गया, इसरो, डीआरडीओ, फलाना ढमकाना, जितना भी एग्जाम में पूछा गया इस चैप्टर से, वो सब के सब इसमें हम उठा लिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। अगर आपको अच्छा लगा तो अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। Thanks for watching, okay bye, जय हिंद दोस्तों।